प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अपने विदेश के दौरे से लौटने के अगले ही दिन कह सकते हैं कि 48 घंटे में जिस तरह से मध्य प्रदेश पहुंचे और यहां से एक बार फिर पांच वंदे भारत ट्रेनों को रवाना करते हुए उन्होंने भारत की रफ्तार को जो गति दी है उस पर आइए हम आपको बताते हैं कि किस तरह से नई जो पांच वंदे भारत ट्रेन है वो किन रूट्स पे चलेंगी, किस तरह का एक तरह से एक बड़ा बदलाव देखा जा सकता है। सबसे पहली ट्रेन जो आज रवाना की गई है उसमें भोपाल से इंदौर के बीच की ये वंदे भारत ट्रेन है, जो भोपाल रानी कमलापति स्टेशन से इंदौर Vande Bharat एक्सप्रेस है और इसमें महत्वपूर्ण शहरों के बीच एक तरह से ये जोड़ेगी मध्य प्रदेश के दो महत्वपूर्ण शहरों को। सरल और त्वरित यात्रा की सुविधा इस वंदे भारत से मिलेगी। क्षेत्र में सांस्कृतिक, पर्यटन एवं धार्मिक स्थानों की कनेक्टिविटी में भी सुधार होगा। रुक करते हैं भोपाल रानी कमलापति जबलपुर Vande Bharat एक्सप्रेस का। ये किस तरह से नया बदलाव लेके आएगी और ये किस तरह से दो शहरों को कनेक्ट करेगी। भोपाल से जबलपुर के बीच ये वंदे भारत चलेगी और इससे महाकौशल क्षेत्र को मध्य क्षेत्र से ये जोड़ेगी। साथ ही साथ इन तमाम वंदे भारत ट्रेनों का सिर्फ बुनियादी ढांचे का विकास नहीं है, बेहतर कनेक्टिविटी से क्षेत्र के पर्यटन स्थलों को सबसे ज्यादा फायदा होने वाला है, जो आने वाले समय में लोगों के रोजगार पर भी एक तरह से बेहतर असर डालेगा। झारखंड और बिहार के लिए पहली वंदे भारत रेलगाड़ी की आज शुरुआत की गई है। पटना और रांची के बीच कनेक्टिविटी और ज्यादा बेहतर होगी, पर्यटकों, छात्रों और कारोबारियों के लिए वरदान साबित होगी ये वंदे भारत। इसी के साथ धारवाड़ बेंगलुरु Vande Bharat एक्सप्रेस को भी रवाना किया आज प्रधानमंत्री ने। कर्नाटक, धारवाड़ और हुबली में महत्वपूर्ण शहरों को राज्य की राजधानी बेंगलुरु से जोड़ेगी ये वंदे भारत। पर्यटकों, छात्रों, उद्योगपतियों आदि को सफर करने में, व्यवसाय करने में बेहद समय की एक तरह से बचत होगी और आने वाले समय में बड़ा फायदा होगा। मडगांव मुंबई Vande Bharat एक्सप्रेस जो है ये गोवा की पहली Vande Bharat एक्सप्रेस है। मुंबई के छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनस और गोवा के मडगांव स्टेशन के बीच ये चलेगी। गोवा और महाराष्ट्र के तमाम इलाकों को जोड़ेगी। साथ ही साथ ये जिस तरह से एक बड़ा बदलाव दिखाई देगा, गोवा और महाराष्ट्र दोनों के ही पर्यटन को बढ़ावा मिलेगा। आइए एक नजर डालते हैं क्यों है खास Vande Bharat एक्सप्रेस। पहली सेमी हाई स्पीड ट्रेन है जो मेड इन इंडिया है। प्रधानमंत्री ने भी बच्चों से बात करते हुए इस बात का जिक्र भी किया और कहा कि किस तरह कैसा महसूस होता है जब वंदे भारत ट्रेन को आप देखते हैं कि ये भारत में ही बनी है। पहली एसी ट्रेन है जो इतनी कंफर्ट और प्रभावी है। पहली ट्रेन है जो स्वदेशी सुरक्षा तंत्र कवच के अनुकूल है और हम जानते हैं कि कवच स्वदेश निर्मित एक पूरा एक तरह से एक प्रोटेक्शन केयर है जो रेलगाड़ियों के लिए विकसित किया गया है।
वजन में हल्की और तेज गति है। स्पीड की हम बात कर चुके हैं, केवल बावन सेकंड में 100 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार है, तो वही 180 किलोमीटर प्रति घंटे की अधिकतम गति तक इसकी रफ्तार है। और यही कारण है कि तमाम राज्यों में शताब्दी और जहां राजधानियां हैं उनसे कम समय लेती हुई वंदे भारत ट्रेन है। वाईफाई कंटेंट ऑन डिमांड सुविधा है, तो कई ऐसी सुविधाएं हैं जो अभी तक पिछली ट्रेनों में नहीं थी और वंदे भारत को एक तरह से अलग दिखाती है। नई वंदे भारत में यात्रियों को सूचना और मनोरंजन के लिए हर कोच में 32 इंच की एक स्क्रीन उपलब्ध कराई गई है और उसी में कंटेंट ऑन डिमांड रहेगा। पर्यावरण के अनुकूल ट्रेन है, 15 प्रतिशत अधिक ऊर्जा की बचत होती है। एग्जीक्यूटिव कोच में 180 डिग्री घूमने वाली सीटें हैं। एक तरह से ये बड़ा आकर्षण वंदे भारत ट्रेन में सफर करते समय लोगों के लिए है। हर कोच में सीसीटीवी, हर कोच में इमरजेंसी अलार्म पुश बटन है और टॉक बैक भी है, यानी कि एक तरफा एक तरह से बातचीत नहीं है। आपको अगर किसी तरह की कोई दिक्कत होती है तो उसमें टॉक बैक भी मौजूद है। आपको अगर किसी तरह की कोई समस्या है तो आप उसको भी एक तरह से ट्रेन में जो लोग कर्मचारी हैं और जो अधिकारी हैं उनसे आप संपर्क कर सकते हैं। तो इन तमाम एक तरह से आधुनिक सुविधाओं से लैस वंदे भारत ट्रेन है, जिसका दायरा हर दिन बढ़ रहा है। आज भी तीन नए राज्य शामिल हुए इसकी अपनी रफ्तार में और अब धीरे-धीरे करके तमाम उन राज्यों को भी वंदे भारत ट्रेन छूने जा रही है जहां अभी तक इसकी पहुंच नहीं है। वक्त एक छोटे।